Exam time पे ना बच्चों के लिए एक बहुत कॉमन सी प्रॉब्लम रहती है जो कि होती है exam anxiety. During the exam उनके पास जब भी क्वेश्चन पेपर आता है तो बहुत सारे बच्चे पैनिक कर जाते हैं। जैसे ही वो क्वेश्चंस को देखते हैं उन्हें लगता है कि मुझे कुछ नहीं आता है, या फिर एग्जाम की प्रिपरेशन के टाइम पे वो बच्चा ये सोचता है कि यार ये जो चीज मैं प्रिपेयर कर रहा हूं क्या वो मेरे एग्जाम में आएगा या नहीं आएगा। बहुत सारे नेगेटिव थॉट्स चल रहे होते हैं जिसकी वजह से हम अपने एग्जाम में काम और कॉन्फिडेंट नहीं हो पाते हैं। सो, दोस्तों अगर आप लोगों की भी ये प्रॉब्लम है तो आज का सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के सेशन में मैं आप लोगों को बताऊंगा how to deal with your exam pressure, how to stay calm during the exam, how to stay confident during your exam. So hello, hi, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, की हालचाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका vedantu class 9 चैनल पे। एंड आज के सेशन में हम लोग सीखने वाले हैं कि कैसे हम लोग कॉन्फिडेंट और काम रह सकते हैं अपने एग्जाम में। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने सेशन को लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो इस वीडियो को, और आप इस वीडियो को, इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो सो that हम आप लोगों के लिए ऐसे ही अमेजिंग अमेजिंग वीडियोस और लाते रहे। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं एग्जाम फियर की या एग्जाम एंजाइटीज की। वो निकलती कहां से है? होता क्या है ना कि अगर जब हम जब भी हम एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, प्रिपेयर कर रहे होते हैं एग्जाम के लिए, तो हमारे दिमाग में बहुत सारे थॉट्स चल रहे होते हैं। जैसे अगर मैंने कोई चीज प्रिपेयर कर रही तो मैं ये सोचता हूं कि यार अगर ये नहीं आया तो, मैं जो भी चीज प्रिपेयर कर रहा हूं मैं ये सोचता हूं कि यार ये नहीं आएगा मेरे एग्जाम में तो क्या होगा, क्या पता वो चीज आए जो मैं नहीं पढ़ रहा हूं, या फिर कुछ ऐसा मुश्किल सा क्वेश्चन आ जाए, कहीं मैं मेरा लास्ट एग्जाम खराब हुआ था, कहीं इस बार का एग्जाम भी खराब ना हो जाए। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम बहुत सारे बच्चों को रहती है। ये सिर्फ आपकी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारे बच्चों को इस तरह की प्रॉब्लम रहती है। लेकिन अब हमें इन प्रॉब्लम से निकलना सीखना है कि हम कैसे इन प्रॉब्लम्स को पीछे छोड़कर आगे बढ़ सकते हैं, कैसे हम इन प्रॉब्लम्स से निकले और काम रहें और कॉन्फिडेंट रहें ड्यूरिंग the exam. तो बेटा मैं आप लोगों को कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा कि कैसे आपको इन चीजों को अवॉइड करना होता है या कैसे आप इनसे ओवरकम कर सकते हो। तो सबसे पहली चीज जो आप लोगों के लिए है that is this कि आप लोगों को जब भी आपका एग्जाम आता है, जब भी आप लोगों की एग्जाम डेट अनाउंस होती है या जब भी आपका एग्जाम होता है तो आपको पहले पता चल जाता है। तो उसके लिए आपको एक सही स्ट्रैटेजी, एक सही प्लानिंग, प्रिपरेशन की आपको बनानी पड़ती है। जब आप एक सही स्ट्रैटेजी और सही प्लानिंग के साथ जाते हो तो कभी भी आपका एग्जाम खराब नहीं होता। सही स्ट्रैटेजी और सही प्लानिंग का मतलब क्या है बेटा कि अगर मेरे पास तीन महीने बचे या मेरे पास दो महीने बचे या मेरे पास दो वीक बचे हैं, तो कौन से चैप्टर को कितना टाइम दूं, कौन से सब्जेक्ट को कितना टाइम दूं, कौन से क्वेश्चन में मुझे कितना टाइम देना है, वन मार्कर क्वेश्चन को मुझे कितनी जल्दी खत्म करना है, टू मार्कर क्वेश्चन को मुझे कितनी जल्दी खत्म करना है और थ्री मार्कर क्वेश्चंस को मुझे कितनी जल्दी खत्म करना है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है सो that आप एक सही स्ट्रैटेजी बना के चीजों को अप्लाई करो। देखो, कभी भी अगर हम युद्ध करने जाते हैं ना, मतलब कभी भी अगर हम किसी वॉर में जाते हैं या कोई भी देश वॉर कर वॉर में है या कुछ किसी भी चीज में, तो सबसे पहला उनका यह होता है कि क्या उनकी स्ट्रैटेजी रहेगी। ये नहीं कि तलवार लेके सीधा कूद जाओ जंग में, नहीं। सबसे पहले आप अपना एक प्लानिंग तैयार करो कि यार मैंने ऐसे करना है, मेरा गोल ये है, मेरा टारगेट ये है, तो मैं वहां तक, उस रास्ते तक कैसे जाऊं। जब भी हम किसी ट्रिप पे जाते हैं तो हम प्लान करते हैं ना, अच्छा ये भी रख लूं, कुरकुरे रख लूं, ये रख लूं, रास्ते में मुझे भूख लगेगी, प्लानिंग करते हैं ना। तो उसी तरीके से एग्जाम के लिए भी आपको प्लानिंग करनी पड़ेगी और एक सही प्लानिंग करनी पड़ेगी। जब आपकी प्लानिंग अच्छी हो जाएगी ना तो आपकी प्रिपरेशन भी बहुत अच्छी होगी। अब बात करते हैं आपकी प्रिपरेशन के ऊपर। तो प्रिपरेशन करने के लिए आपको पूरा का पूरा साल दिया जाता है आपके फाइनल बोर्ड्स एग्जाम तक, पूरे लगभग आपके पास 11-12 महीने रहते हैं, है ना। तो 11-12 महीने जो भी आप, कई सारे बच्चे शुरुआत से पढ़ना शुरू करते हैं, कई बच्चे मिड ऑफ the year शुरू, शुरू करते हैं, कई बच्चे एग्जाम से एक महीना पहले शुरुआत करते हैं जब उन्हें लगता है भैया अब तो एग्जाम आ गया, अब तो कुछ करना पड़ेगा, है ना। एग्जाम नहीं आएगा तो वो जिंदगी भर नहीं पढ़ेंगे। बट अगर आप लोगों को लाइक आपकी प्रिपरेशन वो आपके ऊपर डिपेंड करती है कि आप कितना स्ट्रांग अपनी प्रिपरेशन रखते हो। बट ड्यूरिंग द एग्जाम आप लोगों को आपने जितना भी प्रिपेयर करना था, जितना भी बेसिक समझना था चैप्टर का, कॉन्सेप्ट का, वो आप पहले समझते हो। जब आप एग्जाम के पास आ जाते हो, जब आपके पास दो महीने बच गए, दस दिन बच गए, तो फिर आपको क्या करना होता है, सिर्फ रिवाइज करना होता है। तो आपको एक प्रॉपर रिवीजन की जरूरत होती है ड्यूरिंग द एग्जाम, क्योंकि अगर आप रिवीजन अच्छे से नहीं करोगे ना तो एग्जाम में आप कुछ ना कुछ गड़बड़ जरूर करोगे। तो अगर आप काम रहना चाहते हो एग्जाम में, कॉन्फिडेंट रहना चाहते हो, तो आपको एक बेटर रिवीजन करनी पड़ेगी। रिवीजन करने भी के भी कई सारे तरीके होते हैं। कई बच्चे क्या करने लग जाते हैं, फिर दोबारा से पूरी की पूरी एनसीईआरटी, आरडी शर्मा या कोई भी बुक है उस चीज को सॉल्व करने लग जाते हैं और फिर कहते हैं कि यार एक महीने में तो मैं ये पूरी की पूरी किताब खत्म कर ही नहीं पाऊंगा, या दो हफ्ते बचे तो कैसे अब मैं रिवाइज करूं। बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं होता है कि रिवाइज करना कैसे होता है। बेटा जब हमारे पास पूरा साल होता है वो टाइम होता है कि मैं अपनी किताबों को, अपने बेसिक्स को, अपने कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रांग करूं। लेकिन जब एग्जाम टाइम आता है तो हमें सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पे ध्यान देना है। और रिवीजन करने का सबसे सही तरीका यह होता है कि जो भी आपके डाउट्स थे, जो क्वेश्चन आपसे पहले नहीं हुए थे, आप उनको सर्कल करो और उन क्वेश्चंस को ही अभी के टाइम पे करो। और एग्जाम से दो तीन दिन पहले आप सिर्फ और सिर्फ अपने क्वेश्चन पेपर्स अटेम्प्ट करो, सैंपल क्वेश्चन पेपर करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स करो और कोशिश करो कि तीन घंटे का जो एग्जाम होता है उस तीन घंटे में आप पूरा का पूरा एक क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर सको। मान लो अगर आपका एग्जाम का टाइम है दस बजे से लेके एक बजे तक, तो जब भी आपको जो छुट्टियां मिली है, जो आपको एग्जाम टाइम पे हॉलीडेज रहती हैं, तो आप दस बजे से लेके एक बजे तक डेली क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करना स्टार्ट करो। उसी टाइम स्लॉट में स्टार्ट करो, क्योंकि हमारा दिमाग ना उस टाइम स्लॉट पे इतना हैबिचुअल हो जाना चाहिए कि ये टाइम आएगा तो मेरा दिमाग इस तरीके से काम करना चाहिए कि उसके उस उस टाइम पे मेरे दिमाग में कोई और थॉट्स नहीं आने चाहिए, सिर्फ क्वेश्चंस ही आने चाहिए। वो कॉन्सेप्ट्स जो मैंने पूरे साल भर पढ़े हैं वो उस टाइम पे मेरे दिमाग में सारे के सारे स्टोर हो जाने चाहिए। तो कोशिश ये किया करो कि आप उसी टाइम पे अपना घर पे बैठ के मॉक टेस्ट पेपर सॉल्व करो। कुछ नहीं करना, कहीं इधर उधर नहीं जाना। ये नहीं कि एक क्वेश्चन अभी किया, एक क्वेश्चन मैं शाम को करूंगा, नहीं, आधा पेपर मैंने अभी कर दिया, आधा खाना खाने के बाद करूंगा, नहीं। आपको तीन घंटे प्रॉपर बैठ के उस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना। बहुत सारे बच्चे कहते हैं बार बार कि भैया मेरा ना टाइम पे एग्जाम ही खत्म नहीं हो पाता है, तो इसकी वजह से मेरे मार्क्स नहीं आते, आता मुझे सब है बट टाइम पे कभी नहीं होगा। तो बेटा उसका सबसे बेस्ट सॉल्यूशन यही होता है कि आप बैठो, तीन घंटे बैठो, तीन घंटे की सिटिंग लो और क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करो। जब आप क्वेश्चन पेपर को तीन घंटे में सॉल्व करने की आपको आदत पड़ जाएगी तो कभी भी आपका एग्जाम नहीं छूटेगा, कभी भी आपका पेपर नहीं छूटेगा। आप टाइम से पहले ही इवन उस एग्जाम को खत्म कर दोगे, है ना। तो आपको पहला आपका प्लानिंग अच्छा होना चाहिए, दूसरा आपका रिवीजन अच्छा होना चाहिए, तीसरी अगर मैं आपके साथ स्ट्रेटेजी शेयर करूं ड्यूरिंग the exam, आप लोगों को ध्यान रखना है कि आप अपनी बॉडी को एक प्रॉपर रेस्ट दो। बहुत सारे बच्चे जनरली इस चीज को अवॉइड करते हैं कि वो ड्यूरिंग the exam ना रेस्ट नहीं करते हैं प्रॉपर, रात को दो दो तीन तीन बजे तक पढ़ते हैं और फिर उनका एग्जाम वाले दिन बॉडी पूरी की पूरी लाइक थक जाती है, टायर्ड रहती है, जिसकी वजह से उनका दिमाग प्रॉपर तरीके से काम नहीं करता है।
बेटा ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं आपको बोलूं कि चलते रहो पूरे दिन भर, चलते रहो चलते रहो चलते रहो, आपके पैर थक जाएंगे ना। उसी तरीके से हमारा दिमाग भी अगर हमने उसे पूरे दिन भर काम पे लगा दिया तो वो क्या हो जाएगा, थक जाएगा। हमें अपने दिमाग को थकाना नहीं होता है, हमें कोशिश ये करनी है जैसे हम अपनी बॉडी को रेस्ट दे रहे हैं वैसे ही हम अपने दिमाग को भी रेस्ट दें। और उसका सबसे सटीक तरीका यही होता है कि आप एक प्रॉपर स्लीप लो, ठीक है ना। जब आप एक प्रॉपर स्लीप लेते हो तो आपका दिमाग रेस्ट करता है और एग्जाम टाइम पे वो उतना ही इफेक्टिव तरीके से, ताबड़तोड़ तरीके से आपको आउटपुट निकाल कर देगा, ठीक है। आप एक हेल्दी डाइट लो, कोशिश किया करो कि आप मेडिटेशन करो, कोशिश किया करो कि आप फिजिकल एक्सरसाइजेस करो, सो that आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश रहे। जब आपका माइंड फ्रेश रहेगा तो ऑटोमेटिकली आप, आपका जो रिजल्ट निकलेगा, जो आपका दिमाग काम करेगा वो बहुत अच्छे तरीके से काम करेगा, ठीक है। तो ये कभी नहीं करना है कि रात को दो तीन बजे तक पढ़ो और फिर तीन छह बजे उठ के फिर बस एग्जाम दो, सिर्फ दो तीन घंटे का रेस्ट लेके, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। कुछ और चीजों को, कुछ और चीजों की अगर मैं बात करूं, कुछ और टिप्स की अगर मैं बात करूं, तो बहुत बार ना हम जब क्वेश्चन पेपर हमारे हाथ में आता है तो हम क्वेश्चन पेपर को देखते हैं और हम, हम देखते हैं अरे यार ये, ये क्वेश्चन तो मैं भूल गया, ये तो मुझे आता नहीं है, हार्ड क्वेश्चंस मैं भूल देखते ही मतलब ऐसा लगता है और दिमाग में फिर वही चीज चलती है कि यार इस क्वेश्चन पेपर में तो एक दो क्वेश्चंस ऐसे हैं जो मुझे आते ही नहीं है। उन एक दो क्वेश्चंस की वजह से आप अपना पूरा पेपर खराब मत करो, कोई बात नहीं। देखो it's exam जो होता है ना, पेपर जो होता है, वो सबसे पहले तो आप इस चीज को समझो कि यस वो आपको मार्क्स देगा, वो आपको आगे बहुत बड़ा फैक्टर होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर हमारा एग्जाम अच्छा नहीं होगा तो लाइफ खराब हो जाएगी। एग्जाम अच्छा बुरा ये चीजें चलती रहती हैं। अगर आप कामनेस के साथ, कॉन्फिडेंट के साथ, कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम दोगे तो वो डेफिनेटली अच्छा रहेगा, है ना। तो पैनिक मत किया करो कभी भी। जब आप अपना एग्जाम लिखते हो तो आपको कई बार ऐसा मिलता है कि ये क्वेश्चन बहुत मुश्किल है, लेकिन हम, हम पैनिक हो जाते हैं, बाकी के क्वेश्चंस भी हमारे खराब हो जाते हैं। नहीं, ऐसा नहीं करना है। जो जो चीजें आपको आती हैं पहले आप उन उन क्वेश्चंस को सॉल्व करो। अगर कोई एक आधा क्वेश्चन ऐसा है जो आप भूल चुके हो, जिसका कॉन्सेप्ट या जो चीज आपको नहीं याद आ रही है, उस पे आप बिल्कुल एंड में दिमाग लगाओ। कई बच्चों की आदत होती है, नहीं पहला तो मैं सबसे मुश्किल वाला क्वेश्चन करूंगा, नहीं, ऐसा नहीं करना है। आप सबसे ऐसे में क्या होगा ना, आपने पूरा आधा एक घंटा उसी में वेस्ट कर दिया और फिर बाकी का आपका छूट जाता है। नहीं, जो जो चीजें आपको आती है आप उस चीज को सबसे पहले, उन क्वेश्चंस को सबसे पहले सॉल्व करो, और जो आपका मुश्किल पार्ट है, जो नहीं आता है, उसको आप एंड में दिमाग लगाओ।
क्योंकि आप उस एक या दो क्वेश्चन की वजह से अपना पूरा का पूरा पेपर खराब नहीं कर सकते, है ना। तो ये कुछ छोटी छोटी सी चीजें हैं जिनको आपको ध्यान में रखनी है। अगर आप इस तरीके से अपनी प्लानिंग करते हो, इस तरीके से अपनी स्ट्रैटेजी बनाते हो, तो हमेशा आप लोग कॉन्फिडेंट रहोगे, काम रहोगे ड्यूरिंग योर एग्जाम, है ना। सो आई होप आप लोगों को चीजें समझ में आई होंगी आज के सेशन की। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में किसी नए टॉपिक के साथ। और जो भी बच्चा इस चैनल पर नया है, इस वीडियो को लाइक जरूर करे, इस वीडियो को शेयर जरूर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे। बाकी अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, तब तक के लिए tata, bye bye, thank you so much guys.